नमस्ते भारत, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे चेक्स वर्ल्ड। तो आज हम सीखेंगे methi vada बनाना। विंटर्स में बहुत ही ज़्यादा फ्रेश methi आ रहा है। methi से आज हम इस विंटर में बनाएंगे methi vada. बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही आसान तरीके से बन करके तैयार हो जाता है और बिल्कुल भी कड़वा फ्लेवर नहीं आता। कैसे आप बनाएंगे इतना crispy and tasty methi vada, इसके लिए वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखें। अगर आपको मेरा recipe देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जिससे हर नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर आता रहे। सबसे पहले हमें यहाँ पे methi लेना है। तो methi यहाँ पे 100 से 150 ग्राम हमने यहाँ पे methi लिया है। methi को हम 2 से 3 बार धो लेंगे। methi को यहाँ पे हमने 2 से 3 बार धो लिया है। उसके बाद हम methi को यहाँ पे कट करेंगे। आप चाहे तो methi का जो लीफ होता है वो आप अलग करके आप methi का vada बना सकते हैं। इस तरीके से आप methi का लीफ हटा लें, उसके स्टेम को हटा सकते हैं। यहाँ पे मैं स्टेम का भी इस्तेमाल करूंगी क्योंकि methi का जो स्टेम है वो बहुत ही ज़्यादा पतला है, तो methi का स्टेम का भी आप vada बना सकते हैं। अगर मोटा स्टेम है तो इसको अलग करके आप methi का लीफ इस्तेमाल करें। उसके बाद methi को आप रफली चॉप कर ले, बारीक चॉप ना करें। इसी तरीके से आप रफली चॉप करते जाएं। और यहाँ पे हमारा methi जो है वो कट हो चुका है। इसी तरीके से हम बाकी methi को भी कट कर लेंगे। उसके साथ साथ हम यहाँ पे एक प्याज लेंगे। आप यहाँ पे 2 प्याज का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद हम प्याज को भी बिल्कुल फाइनली चॉप कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे एक बड़ा सा पतीला या बाउल ले लेंगे। उसके बाद हम पतीले के अंदर methi, उसके साथ साथ हम प्याज भी डाल देंगे। methi प्याज डालने के बाद हम इसके अंदर थोड़ा सा हरी मिर्च डालेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग इसके अंदर हरी मिर्च डाल सकते हैं। हरी मिर्च डालने के बाद हम इसके अंदर थोड़ा सा धनिया पत्ता बारीक में कट करके डालेंगे। उसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे चावल का आटा। तो 3 टेबलस्पून हम इसके अंदर चावल का आटा डालेंगे। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप पोहा का या फिर सूजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और 4 चम्मच हम इसके अंदर बेसन डालेंगे। बेसन डालने के बाद अब हम इसके अंदर मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले हम इसके अंदर थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं, आपको जितना तीखा चाहिए। उसके बाद हम इसके अंदर थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे। हल्दी पाउडर के बाद हम इसके अंदर थोड़ा सा GaramMasala Powder डालेंगे। उसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे हाफ टेबल स्पून अजवाइन। अजवाइन को आप यहाँ पे क्रश करके डालें। उसके बाद लास्ट में हम इसके अंदर स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। उसके बाद हम इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करते वक्त हम इसके अंदर पानी का इस्तेमाल अभी नहीं करेंगे। हमने इसके अंदर नमक डाला है। प्याज जो है वो अपना मॉइस्चर रिलीज करेगा। 5 से 10 मिनट हम इसको मिक्स करने के बाद ऐसे ही रेस्ट करने देंगे। और 5-10 मिनट के बाद आप देखेंगे methi और प्याज ने मॉइस्चर रिलीज कर दिया है। अब हम इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालेंगे। उसके बाद दोबारा से हम इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर इसके अंदर पानी की जरूरत पड़ती है तो आप इसके अंदर थोड़ा सा और पानी डालें और इसको दोबारा से मिक्स करें। या अगर आपको लगता है इसके अंदर बेसन की क्वांटिटी कम है तो आप इसके अंदर 1 से 2 चम्मच बेसन भी डाल करके इसको अच्छे से मिक्स कर सकते हैं। और यहाँ पे हमारा methi vada का बैटर बन करके तैयार हो चुका है। अब हम इसको तलना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। उसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे Refined Oil और Refined Oil को भी हम गर्म कर लेंगे।
और थोड़ी देर बाद हम चेक करेंगे कि हमारा Refined Oil गर्म हुआ है कि नहीं। तो यहाँ पे हमारा Refined Oil गर्म हो चुका है। तब हम इसके अंदर जो हमने methi का बैटर तैयार किया था वो हम थोड़ा क्वांटिटी में इसको अच्छे से हल्के हल्के हाथों से प्रेस करके हम तेल के अंदर डाल देंगे। ऐसे ही हम थोड़ा सा और बैटर लेंगे और हाथ में प्रेस करके हम तेल के अंदर डायरेक्ट डालते जाएंगे। और यहाँ पे हम गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। अगर आप लो फ्लेम पे रखते हैं तो आपका जो vada है वो बिल्कुल क्रिस्पी नहीं बनेगा, तो मीडियम फ्लेम पर रखिए। अगर आप हाई फ्लेम पे रखते हैं तो हमारा vada जल जाएगा। तो मीडियम फ्लेम पर ही आप यहाँ पे रख करके वड़े को पकाएं। और यहाँ पे हमारा vada जो है वो नीचे के साइड से गोल्डन ब्राउन कलर का हो चुका है। इसी तरीके से हम ऊपर के साइड से भी वड़े को गोल्डन ब्राउन कलर का कर लेंगे। और दोनों साइड से हमारा यहाँ पे methi vada जो है वो गोल्डन ब्राउन कलर का हो चुका है। इससे ज्यादा हमें methi vada को नहीं पकाना है। और यहाँ पे हमारा methi vada बन करके तैयार हो चुका है। बहुत ही अच्छा कलर आ चुका है। अब हम इस methi vada को प्लेट के अंदर निकाल लेंगे और बाकी बैटर का भी हम methi vada बना करके तैयार कर लेंगे। methi vada को आप किसी भी सॉस के साथ सर्व करें, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी बना है। आप इसको बना करके ज़रूर ट्राई करें। आप इसको शाम के स्नैक्स में आप रोटी के साथ सर्व करके खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा शानदार लगता है। आपको मेरा ये recipe कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबाना ना भूलें। मैं हर दिन नए नए वीडियो लेकर के आती हूँ, तो चैनल पे बने रहें। तब तक के लिए thank you for watching.